Hello friends, I am Anmol. Friends, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। अगर आप ट्वेल्थ स्टूडेंट हैं या ट्वेल्थ पास आउट हैं और आप सेंट्रल यूनिवर्सिटी या स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो एडमिशन प्रोसेस क्या है एंड आपके लिए प्रिपरेशन के लिए बेस्ट टेन टिप्स क्या है, सीयूईटी की तैयारी आप बेहतर से बेहतर कैसे कर सकते हैं, आज हम इन सभी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। स्टेप बाय स्टेप हम प्रिपरेशन के बारे में बात करेंगे कि प्रिपरेशन के लिए बेस्ट टिप क्या है। तो वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें। तो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सीयूईटी के बारे में हम थोड़ा सा बात करें तो कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, जिसके माध्यम से central university, state government university और कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटी में आपका एडमिशन होगा। अब हम बात करें कि आप प्रवेश परीक्षा यानी सीयूईटी की तैयारी बेस्ट से बेस्ट कैसे कर सकते हैं, तो फर्स्ट आपकी टिप्स क्या है हम देखने वाले हैं। अगर आप सीयूईटी में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो फर्स्ट स्टेप आपकी यह है कि आपको यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करनी होगी, यानी आपको ये डिसाइड करना होगा कि आपको किस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है। आपको अपनी यूनिवर्सिटी पहले डिसाइड करनी होगी। जैसे फॉर एग्जांपल आप डॉक्टर हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी सागर में एडमिशन लेना चाहते हैं, या आप बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, या आप बनारस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग यूनिवर्सिटी पहले सिलेक्ट करेंगे। फिर सेकंड स्टेप आपको क्या करना है, जब आप यूनिवर्सिटी सिलेक्ट कर लेंगे तो सेकंड स्टेप यह है कि आपको कोर्स डिसाइड करना है, क्योंकि जब आप यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करेंगे तो आपको उस यूनिवर्सिटी में कौन सा कोर्स करना है। तो यहाँ हम बात करें कि आप क्या बेहतर कर सकते हैं, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एक केवल कोर्स चॉइस नहीं करना है। आप मान लीजिए आपको दो कोर्स में या तीन, दो या तीन कोर्स आप यहाँ पर रखेंगे, क्योंकि कभी भी कोई भी चीज़ आप करें तो कभी भी एक ऑप्शन ना रखें, हमेशा आपके पास दो से तीन ऑप्शन होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना कोर्स सिलेक्ट करना है और आप क्या करेंगे, दो से तीन कोर्स डिसाइड करेंगे कि आपको किस कोर्स में एडमिशन लेना है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो फ्रेंड्स, थर्ड स्टेप है आपकी, जब आप यूनिवर्सिटी सिलेक्ट कर लेते हैं, आप कोर्स सिलेक्ट कर लेते हैं, इसके बाद आपको करना है यूनिवर्सिटी क्राइटेरिया आपको जाके देखना है। यानी कि आप क्राइटेरिया मतलब होता है कि यूनिवर्सिटी की योग्यता क्या है, यानी कि डोमेन में आपको क्या सिलेक्ट करना है, सेक्शन फर्स्ट लैंग्वेज में आपको क्या सिलेक्ट करना है, या आपको जनरल टेस्ट कहाँ कहाँ सेलेक्ट करना है, तीनों सेक्शन कहाँ कंपलसरी है कहाँ नहीं है, ये आपको जान लेना है। क्योंकि सबसे मेन रोल अगर आपके एडमिशन में कोई जो है वो सबसे मेन रोल प्ले करता है तो वो है यूनिवर्सिटी क्राइटेरिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप इस चीज़ को नहीं ध्यान दे रहे हैं, आप इस चीज़ को स्किप कर रहे हैं, तो याद रखें कि आपका एडमिशन नहीं होगा, है ना। तो आपने जिस भी यूनिवर्सिटी को चॉइस किया है, आपने जिस कोर्स को चॉइस किया है, उसके अकॉर्डिंग आपको सबसे पहले यूनिवर्सिटी का क्राइटेरिया देखना है। अब हम बात करें कि आप यूनिवर्सिटी का क्राइटेरिया कैसे देखेंगे, तो इसके लिए आपके सामने दो ऑप्शन है। या तो आप जो ऑफिशियली वेबसाइट है सीयूईटी की, आप वहाँ विजिट करें, आपको वहाँ पे यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग, कोर्स के अकॉर्डिंग आपको क्राइटेरिया मिल जाएगा। सेकंड ऑप्शन है आपके लिए, वो है यूट्यूब चैनल। आप हमारे यूट्यूब चैनल पर विजिट करें। जैसे ही आप विजिट करेंगे, सेपरेट प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पे आप जिस भी यूनिवर्सिटी का क्राइटेरिया देखना चाहते हैं, जिस कोर्स का देखना चाहते हैं, आप वहाँ पे कंप्लीट देख सकते हैं। आगे हम बात करें, नेक्स्ट स्टेप आपके लिए है सीयूईटी एप्लीकेशन फॉर्म। जब आप यूनिवर्सिटी चॉइस कर लें, आप कोर्स सिलेक्ट करना है, आपको किस कोर्स में एडमिशन लेना है, क्राइटेरिया देखने के बाद ही आपको सीयूईटी का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। क्योंकि आप जैसे ही सीयूईटी का फॉर्म फिल करेंगे उसी के अकॉर्डिंग आप एग्जाम देंगे, यानी कि आपके पेपर होंगे, उसी के अकॉर्डिंग आपको एडमिशन मिलेगा। तो उस क्राइटेरिया के अनुसार ही आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। जिस भी कोर्स में जो भी डोमेन मांगे गए हैं, जो आपको सेक्शन फर्स्ट में लैंग्वेज मांगी गई है, सेक्शन थर्ड में आपको जनरल टेस्ट मांगा गया है, तो जहाँ जो भी आपसे मांगा गया है आपको वो ज़रूर फिल करना है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप नहीं करते हैं तो आपका एडमिशन नहीं हुआ है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं फिफ्थ नंबर आपका रहेगा सिलेबस। क्योंकि फ्रेंड्स जब आप सीयूईटी का फॉर्म फिल कर देंगे तो इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप उस सब्जेक्ट की, उस कोर्स की आप पर्टिकुलर तैयारी कर रहे हैं तो आप सिलेबस जान लें। तो अब हम बात करें कि आप सिलेबस कैसे देख सकते हैं, ऑफिशियली सिलेबस की हम बात कर रहे हैं, तो फ्रेंड्स या तो आप एनटीए की ऑफिशियली वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं या चैनल पर विजिट करें। सेपरेट कोर्स के सिलेबस आपको बताए गए हैं, हिंदी टू इंग्लिश आपको समझाया गया है, तो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप की बात करें कि सिलेबस के अनुसार तैयारी कैसे करें, तो देखो जैसे ही आप सिलेबस देखेंगे तो वहाँ आपको टॉपिक मिलेंगे, आपको उन टॉपिक को कवर करना है, क्योंकि जो टॉपिक आपको सिलेबस में दिए गए हैं उन्हीं टॉपिक से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, है ना। क्वेश्चन आपसे एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि सही विकल्प में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपको तैयारी करनी है, सिलेबस से बाहर कुछ नहीं पूछा जाता है। तो आप ऑफिशियली सिलेबस देखें, उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी करना स्टार्ट कर दें।
जब हम बात कर रहे हैं कि सीयूईटी की सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी करना है तो सीयूईटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फिर यहाँ पे प्रश्न बन जाता है कि सीयूईटी प्रवेश परीक्षा की तैयारी कैसे करें, है ना। तो सीयूईटी की तैयारी कैसे करनी है, तो सबसे पहले आपको जैसे ही आप सिलेबस देख लेंगे तो अगर आपके पास सुविधा है तो आप सिलेबस का प्रिंट आउट ज़रूर निकलवा लें या आप उसको नोट कर सकते हैं ना। नोट करके आप अपनी जहाँ भी आप पढ़ते हैं वहाँ पर ज़रूर लगा लें, क्योंकि आप देख सकें कि आप किन टॉपिक को पढ़ रहे हैं। अगर हम बात करें कि आपके जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट आपकी स्टेप यही बनती है कि आपके जो क्वेश्चन है वो आपको किस टाइप के तैयार करने हैं। तो मैं आपको एक भी एक चीज़ क्लियर कर दूं कि अगर आप सोच रहे हैं कि आप थ्योरी पढ़ लेंगे तो ये अब नहीं हो सकता है। आपने पूरे साल पढ़ी है थ्योरी, जब आप एनसीईआरटी की पूरी साल आपने थ्योरी पढ़ी है तो अब आपको थ्योरी पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सेकंड हम कहें कि आपने थ्योरी नहीं पढ़ी है तो क्या आपको पढ़ना चाहिए? बिल्कुल नहीं, क्योंकि जब आप साल भर में थ्योरी नहीं पढ़ पाए तो क्या आप एक महीने में पूरी एनसीईआरटी की थ्योरी पढ़ लेंगे? बिल्कुल नहीं पढ़ पाएंगे, है ना। तो इससे ज़्यादा बेहतर है अपना टाइम बर्बाद करने से कि जो आपकी एनसीईआरटी की बुक होगी उसमें लास्ट में आपकी समरी रहती है, आपको वो पढ़ने लेनी है ना। और इसके बाद आपको एमसीक्यू क्वेश्चन से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। आपको जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपको, क्योंकि जब भी हम पेपर की बात करते हैं तो सबसे मेन जब हम पेपर आ जाते हैं, आपके भी पेपर आए हैं अभी ट्वेल्थ के जस्ट पेपर आने वाले, तो हम लोग क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ते हैं। सेम आपको यहाँ पर करना है, एमसीक्यू क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने हैं, जो भी आईएमपी क्वेश्चन है जो बार-बार जो है वो पूछे जाते हैं, आपको केवल वही क्वेश्चन तैयार करने हैं। आपको कैसे पता चलेगा कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इसके लिए नेक्स्ट स्टेप फॉलो करनी है, वो है पास्ट पेपर देखें। यानी आपके जो लास्ट ईयर के पेपर रहे हैं, है ना, तो वो जो 2021 के पेपर थे अपने 2022 के, तो वो आपको देख लेने हैं। जब आप वो पेपर देखेंगे तो ये होगा कि आप जो पेपर का पैटर्न है वो क्या है आप समझ जाएंगे, क्वेश्चन का लेबल समझेंगे और आपका जो सिलेबस में जो आपको टॉपिक दिए गए उन टॉपिक से किस तरह के क्वेश्चन उठ रहे हैं आप वो चीज़ देख पाएंगे। तो ये फ़ायदे हैं पास्ट ईयर पेपर देखने के। और एक चीज़ आपको हमेशा याद रखनी है, पास्ट ईयर के पेपर के जो क्वेश्चन होते हैं उन टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो वापस बन के आते हैं हम, तो वो चीज़ आपको यहाँ से कवर हो जाएगी। नेक्स्ट देखें डोमेन, जनरल टेस्ट और लैंग्वेज। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, डोमेन की तैयारी करनी है, क्योंकि लैंग्वेज क्या होता है जनरली हम लोगों ने पढ़ा होता है, है ना, तो वो हमें दिक्कत नहीं देती है, लैंग्वेज हमारी बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। सबसे पहले आपको डोमेन की तैयारी बेस्ट से बेस्ट करनी है, क्योंकि मेन रोल अदा यहाँ पर डोमेन ही करते हैं। तो जैसे कि आप बी फार्मा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको वहाँ पे डोमेन में फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी मांगे होंगे या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, तो बहुत ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर सब्जेक्ट बना देते हैं। तो सबसे पहले आप डोमेन की तैयारी करें, इसके बाद आपको जनरल टेस्ट की तैयारी करनी है, क्योंकि जनरल टेस्ट में आपकी सभी चीज़ें हैं, करेंट भी है, है ना, रीजनिंग भी है और भी चीज़ें हैं, तो जनरल टेस्ट की आपको तैयारी करनी है। इसके बाद ही आप लैंग्वेज पर ध्यान देंगे तो आपका हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लें कि जब हम परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो हम बेस्ट बुक की अगर हम बात करें कि सीयूईटी परीक्षा की तैयारी कौन सी पुस्तक से करें, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होना चाहिए, क्योंकि कोई भी पुस्तक की बिना किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी नहीं होती है। कोई भी एग्ज़ाम आप क्रैक नहीं कर सकते बिना किसी पुस्तक के, बिना किसी बुक के। ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है बुक आपके सिलेक्शन में, है ना, क्योंकि आप कभी भी मोबाइल से पढ़ के, आप कभी इंटरनेट से पढ़ के जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं कर पाते हैं। तो इसके लिए आपको जो है वो बुक ज़रूर परचेस करनी है। अब हम बात कर लें कि कौन सी बुक है जो आपके लिए बेस्ट रहेगी। तो आप ये स्क्रीन पर बुक देख पा रहे होंगे, बुक का नाम है Success Mantra, जो कि न्यू सिलेबस पर जो है वो बुक है। परीक्षा पर परीक्षा प्रणाली जो आपकी न्यू है उस पर ही आधारित ये बुक है। आपको ये जो स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे ये आर्ट्स ग्रुप की बुक है। सेपरेट बुक आपको साइंस ग्रुप में एंड आपको कॉमर्स ग्रुप में बुक मिल जाएगी, जो कि आपको अलग-अलग कोर्स में परचेस करने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर कोर्स लिखे हुए हैं B A L L B, L L B, B A B Ed, B Ed, B A, B F A, B J, B lips. Same ऐसे ही आपको साइंस ग्रुप में मिल जाएगी। जब आप इसके बैक साइड देखेंगे तो आपको यहाँ पर उनके प्रिंट मिल जाएंगे, उनकी कॉपी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही होगी। साइंस में भी आपको बुक अवेलेबल है, कॉमर्स के ग्रुप के लिए बुक अवेलेबल है, सभी कोर्स के लिए ये बुक अवेलेबल है। इस बुक का नाम Success Mantra बुक है। अब हम बात कर लेते हैं पुस्तक की विशेषताएं क्या हैं, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। अगर हम किसी बुक के बारे में बात कर रहे हैं तो हमें जानना चाहिए कि इसकी विशेषताएं क्या हैं। तो जब हम इनकी विशेषताओं की बात करते हैं तो सबसे पहले ये बेस्ड ऑन न्यू सिलेबस, यानी कि ये नई शिक्षा नीति पर आधारित है। ऑल इन वन बुक है, language plus domain plus general test, यानी कि आपको लैंग्वेज के लिए, डोमेन के लिए, जनरल टेस्ट के लिए एक ही बुक आपको परचेस करनी है, यानी इसी बुक में आपको तीनों सेक्शन मिल जाएंगे। सेम आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे बुक में जैसे कि लिखा हुआ है, सेक्शन वन में आपको हिंदी और इंग्लिश मिल जाएगा, है ना, सेक्शन सेकंड में आपको डोमेन मिलेंगे, सेक्शन थर्ड में आपको जनरल टेस्ट मिलेगा। तो ये तीनों चीज़ें आपको एक ही बुक में मिल जाएंगी।
थर्ड है आपकी बायलैंग्वेज बुक है, हिंदी एंड इंग्लिश, यानी कि आपको ये द्विभाषी पुस्तक है, यानी कि दोनों भाषा इंग्लिश और हिंदी इसी बुक में है। तो आपको इंग्लिश के लिए अलग से परचेस नहीं करनी है, हिंदी के लिए अलग से परचेस नहीं करनी है, क्योंकि बहुत सारे जो है बच्चे वो इंग्लिश में पढ़ना पसंद करते हैं, बहुत से हिंदी में, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिनको ना ही हिंदी समझ ज़्यादा आती है ना इंग्लिश। तो ये काफ़ी कंफर्टेबल बुक आपके लिए रहेगी। इसके बाद नेक्स्ट है विथ प्रैक्टिस पेपर। इस बुक में आपको जब आपके डोमेन के क्वेश्चन खत्म हो गए, इसके बाद आपको एक प्रैक्टिस पेपर मिलेगा, तो वहाँ से आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं कि आपने कितने क्वेश्चन पढ़े और आप कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद विथ पास्ट पेपर, इस बुक में आपको पास्ट ईयर पेपर भी मिलेंगे। आपको प्रैक्टिस करने कोई और बुक परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, आपको पास्ट ईयर पेपर देखने के लिए कोई और बुक परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, इसी बुक में आपको पास्ट ईयर पेपर मिलेंगे। इसके बाद इसमें बात करें कि हम कितने क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, तो विथ बाईस सौ plus MCQ question for practice, आपकी प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर बाईस सौ से प्लस क्वेश्चन यानी बाईस सौ से ऊपर ही क्वेश्चन आपको इस बुक में प्रैक्टिस के लिए मिलते हैं। तो इतने सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पर तैयारी के लिए मिल जाएंगे, तो काफ़ी अच्छी ये पुस्तक है। अब हम बात करें कि ये बुक आप कैसे परचेस कर सकते हैं, तो आप देख पा रहे होंगे बुक अवेलेबल ऑन स्टेशनरी, यानी आपकी आसपास की stationery, Flipkart, Amazon, speed post पर ये बुक अवेलेबल है। तो आप यहाँ से भी ये बुक फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करके आप परचेस कर सकते हैं। तो काफ़ी कम आपको सस्ती ये बुक पड़ जाती है, ज़्यादा महंगा आपको बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तैयारी करें, क्योंकि बेस्ट आप तैयारी करेंगे तो आपका सिलेक्शन होगा। आप देख पा रहे होंगे लिमिटेड सीट होती है, बहुत मुश्किल होता है एडमिशन के लिए, तो आपको काफ़ी अच्छी तैयारी करनी है। फॉर्म भरने से पहले आपको क्राइटेरिया ज़रूर चेक कर लेना है। तो आई होप फ्रेंड वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप बुक का रिव्यू देखना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। अधिक जानकारी के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें संपर्क कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, जिसमें आप व्हाट्सएप के थ्रू हमसे संपर्क कर सकते हो। चैनल पर बने रहे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ।